जय हिंद दोस्तों, स्वागत है अपने इस YouTube channel में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम महत्वपूर्ण अतिलघु उत्तरीय क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे कक्षा 12 के विद्यार्थियों के लिए। ये समाजशास्त्र है, तो आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन बच्चों, उन्नीसवीं सदी में, सदी क्या होती है, 100 वर्षों की होती है। उन्नीसवीं सदी में सामाजिक आंदोलन के मुख्य मुद्दे क्या थे? तो ऐसे क्वेश्चन हम लोग उत्तर लिखेंगे बच्चों। 19वीं शताब्दी के सामाजिक आंदोलन का मुख्य मुद्दा महिलाओं के अधिकारों को समान रूप लागू करवाना था। इसे नारीवाद भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, पर्यावरणीय आंदोलन को स्पष्ट कीजिए। 3 साल से लगातार पूछा जा रहा है बच्चों, पर्यावरणीय आंदोलन को स्पष्ट कीजिए। हम लोग उत्तर लिखेंगे क्या अथवा कह देगा, भारत में पर्यावरणीय आंदोलन से आप क्या समझते हैं? तो इसका हम लोग उत्तर लिखेंगे, ऐसे आंदोलन जिनका उद्देश्य पर्यावरण का यथासंभव संरक्षण करने के लिए प्रयास करना होता है उसे पर्यावरणीय आंदोलन कहते हैं। इसके अंतर्गत जैसे जल, वायु, वन, मृदा के संरक्षण के प्रयास शामिल है। इन्हें उन लोगों को जो है क्या किया जाता है, संरक्षण करने का प्रयास किया जाता है। दलित से आप क्या समझते हैं बच्चों? दलित जो गरीब लोग होते हैं उन्हें दलित कहते हैं। आइए देखते हैं, दलित शब्द का, दलित शब्द का शाब्दिक अर्थ है दलन किया गया हुआ है। दलित शब्द का शाब्दिक अर्थ है दलन किया हुआ है, दलन से लिया गया है। इसके तहत वह घर व्यक्ति आ जाता है जिसका शोषण उत्पीड़न हुआ हो। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के आंदोलन के बाद यह शब्द हिंदू समाज व्यवस्था में सबसे निचले पायदान पर स्थित सैकड़ों वर्षों से अस्पृश्य यानी जिसको छुआछूत समझा जाता, अस्पृश्य समझी जाने वाली तमाम जातियों के लिए सामूहिक रूप से प्रयोग होता है। यानी जो कुचले लोग हैं, जो गरीब दुखिया हैं, उन्हीं को जो है दलित वर्ग कहा जाता है। अगला क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है, कई वर्षों से पूछा जा रहा है परीक्षाओं में, भारत में कुछ जनजातीय आंदोलन का उल्लेख कीजिए। जो कह रहा है कुछ जनजातीय आंदोलन का उल्लेख करना है, हम लोग उत्तर लिखेंगे, समय के विवाह के साथ अनुसूचित जनजातियों के लोग भी आर्थिक विकास और सामाजिक सांस्कृतिक परिवर्तन की प्रक्रियाओं से प्रभावित होते रहते हैं। फलस्वरूप कई ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हुई जो आदिवासी लोगों को रुचिकर न लगने के कारण उनके विरोध का कारण भी बनी, बनी है। विरोध की यह प्रक्रिया आदिवासी आंदोलन या जनजातीय आंदोलन के कारण उनके विरोध का कारण भी बनी। जनजातीय आंदोलन में से ज्यादातर आंदोलन मध्य भारत की आंदोलन ज्यादातर आंदोलन मध्य भारत की तथाकथित जनजाति पट्टी में स्थित रहे हैं, जैसे छोटा नागपुर व संथाल परगना में संभल हो, उरांव व मुंडा जनजाति आंदोलन, ये सब थे जो है आंदोलन थे। देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, हर वर्ष पूछा जाता है परीक्षाओं में। देखो क्वेश्चन क्या है बच्चों, ग्रामीण की आवाज को सामने लाने में 73वां संविधान संशोधन अत्यंत महत्वपूर्ण है, चर्चा कीजिए। अथवा ग्रामीण समस्याओं के समाधान में 73वां संविधान संशोधन महत्वपूर्ण है, चर्चा कीजिए। चलो उत्तर लिखेंगे। देखो 73वां संविधान संशोधन जो है पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है।
उत्तर लिखेंगे, तिहत्तरवां संविधान संशोधन ग्रामीण लोगों की आवाज बुलंद करने हेतु एक मिसाल की तरह है। इसका कारण यह है कि यह संशोधन राज्य के नीति निषेध तत्वों तथा पंचायती राज से संबंधित है। त्रिस्तरीय जो पंचायती राज व्यवस्था है, ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत, जिला पंचायत तत्वों से पंचायती राज से संबंधित है। यह संशोधन जनता की शक्ति के सिद्धांतों पर आधारित है तथा पंचायतों को संवैधानिक संरक्षण प्रदान करता है। कौन सा? तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं, हेडिंग जैसे हेडिंग डालेंगे हम लोग। अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं, पंचायतों का स्वायत्तशासी सरकार के रूप में मान्यता। नंबर दो, आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय हेतु कार्यक्रम तैयार करने हेतु पंचायतों को शक्तियां। नंबर तीन, पंचायतों की एक मजबूत त्रिस्तरीय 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 ग्राम, प्रखंड तथा जिला स्तर पर व्यवस्था। यह व्यवस्था उन सभी राज्यों में होगी जहां की आबादी 20 लाख से अधिक होगी, वहां जो है ये तीनों सिस्टम लागू होगा। यह अधिनियम दिए गए क्षेत्र के कमजोर वर्गों के लिए पंचायत में हिस्सेदारी, पंचायतों के कार्य तथा उत्तरदायित्व, वित्तीय व्यवस्था तथा चुनाव इत्यादि के लिए दिशा निर्देश निर्धारित करता है। अधिनियम का महत्व है, अधिनियम क्या महत्व है, यानी तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम का महत्व क्या है। उत्तर लिखेंगे, देखेंगे हम लोग महत्व इसका, अधिनियम का महत्व। जमीनी स्तर पर लोकतंत्र को लाने में यह एक क्रांतिकारी कदम था। तिहत्तरवां संविधान अधिनियम के दिशा निर्देशों के आलोक में सभी राज्यों ने अपने यहाँ कानून बनाए। इस अधिनियम के कारण पंचायती राज का विचार जमीनी स्तर पर यथार्थ रूप में सामने आया। बच्चों ये था तिहत्तरवां संविधान संशोधन संबंधित कुछ प्रमुख बातें।